आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
Hello students, आपका आज का प्रश्न है, जिन व्यक्तियों को बुद्धि लब्धि का विस्तार 50 से 70 तक होता है वे कहलाते हैं। आपके विकल्प दे रखे हैं मूर्ख, जड़, क्षीण और मंद बुद्धि। तो चलिए सबसे पहले हम जान लेते हैं क्या कि बुद्धि लब्धि क्या होती है। क्या चीज? बुद्धि बुद्धि लब्धि क्या होती है? तो बुद्धि लब्धि क्या होती है, अगर इसके बारे में हम जानना चाहेंगे तो हम क्या कहते हैं कि बुद्धि को मापने के लिए बुद्धि लब्धि का प्रयोग किया जाता है। तो आपसे कह सकते हैं कि बुद्धि को बुद्धि को मापने के लिए मापने के लिए बुद्धि लब्धि का बुद्धि लब्धि का प्रयोग किया जाता है, का प्रयोग किया जाता है, किया जाता है। अब हम जान लेते हैं क्या कि बुद्धि लब्धि को निकालने का सूत्र क्या होता है। तो बुद्धि लब्धि को निकालने का सूत्र होता है बुद्धि लब्धि बराबर बुद्धि लब्धि बराबर बराबर मानसिक आयु मानसिक आयु गुणे सौ बटा वास्तविक वास्तविक आयु। ठीक है, ये होता है आपका बुद्धि लब्धि निकालने का सूत्र। तो अब हम जान लेते हैं क्या कि मूर्ख, जड़ और क्षीण और मंद बुद्धि का क्या होता है। तो जो मूर्ख बुद्धि वाले होते हैं ना, इनका विस्तार कितना होता है? इनका विस्तार होता है 50 से 70 तक का। ठीक है, फिर अगर जड़ बुद्धि की बात करते हैं तो जड़ बुद्धि का विस्तार होता है 0 से 25 तक का। और उसके बाद अगर क्षीण बुद्धि की बात करते हैं तो क्षीण बुद्धि का विस्तार होता है 70 से 80 और मंद बुद्धि का विस्तार होता है 80 से 90। ठीक है, तो अभी आपका यहाँ से प्रश्न क्या था कि जिस किन व्यक्तियों की बुद्धि लब्धि का विस्तार 50 से 70 होता है, तो हम क्या कह सकते हैं कि मूर्ख व्यक्तियों की बुद्धि लब्धि का विस्तार 50 से 70 होता है। धन्यवाद।
Class six से ट्वेल्थ से लेके NEET, I I T, JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।